हेलो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। सो फ्रेंड्स, मार्केट अभी BULL RUN में है, यानी लास्ट तीन चार दिन से आप अगर देखोगे तो मार्केट 18,000 क्रॉस कर चुका है। तो ये सिचुएशन को BULL RUN ना कहूँ तो क्या कहूँ। आप दूसरे किसी इन्फ्लुएंसर का भी वीडियो आप अगर देखते होंगे तो सभी ऐसे ही बात बोल रहे होंगे कि मार्केट अभी BULL RUN में है, क्योंकि 18,000 जो मैक्सिमम पीक था लास्ट छः सात महीने या एक साल पहले भी आप देखोगे, उसके बाद मार्केट थोड़ा बहुत गिरा है, फिर जाके फिर 18,000 के ऊपर क्रॉस किया है। तो ये एक BULL RUN फेज है। तो अभी इस सिचुएशन में अगर आप स्मॉल कैप, smallcase में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो कौन सा स्मॉल कैप आपके लिए सही होगा। अगर आप फ्रेंड्स किसी smallcase में ऑलरेडी इन्वेस्टेड है, पेड smallcase या फिर फ्री smallcase, जो भी आपने रिसर्च आपने जो भी कुछ करके यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया हुआ है तो आप वहीं पे स्टिक रहिए। बट इस सिचुएशन में अगर आप किसी smallcase में ज़्यादा पैसा लगाना चाहते हैं या फिर न्यू इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं ताकि आप ये BULL RUN का फायदा उठा सकते हैं, तो ये है momentum smallcase। और momentum smallcase क्या है, कैसे काम करता है, उसके लिए मैं डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूँ। तो इसका ये जो वीडियो का लिंक है ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के इस वीडियो में हम ऐसे तीन या चार smallcase के बारे में जानेंगे जो पर्टिकुलरली momentum में बीट करता है और momentum में इन्वेस्टमेंट करता है। तो फ्रेंड्स चलिए मेरे स्क्रीन के ऊपर, तो यहाँ पे देखते हैं कि कौन सा momentum smallcase हमारे लिए सही होगा ये BULL RUN में कुछ पैसा कमाने के लिए। सो फ्रेंड, आप मेरे लैपटॉप के स्क्रीन पे देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे nifty 50 का इंडाइसेस ओपन करके रखा है। सो फ्रेंड्स, मैं क्यों ये सिचुएशन को BULL RUN बोल रहा हूँ कि अगर आप देखोगे लास्ट एक साल का रिकॉर्ड देखोगे आप यहाँ पे, तो मार्केट जो मैक्सिमम हिट किया है ना यहाँ पे, तो ये जो 18,000 लाइन है यहाँ पे देखिए, 18,000 को क्रॉस किया है कितने बार, ये यहाँ पे आपको 15 नवंबर में एक बार किया था, उसके बाद आपका सेवेंटी थर्टीन जनवरी में किया था, उसके बाद आपका फोर्थ अप्रैल में किया था, फिर यहाँ पे आपको दो बार इस लास्ट दो महीने में आपको देखोगे 18 अगस्त को किया था और इस बार ट्वेल्व सितंबर को, फिर यहाँ पे अभी अक्टूबर लास्ट यानी नवंबर में ये 18,000 क्रॉस कर रहा है, क्योंकि 18,000 मैक्सिमम पीक पॉइंट है, उसके बाद मार्केट डाउनफॉल दिखा गया है। तो ये सिचुएशन को पर्टिकुलरली BULL RUN में ही बोलूँगा क्योंकि मार्केट अपने ऑल टाइम हाई में है। तो इसीलिए ये सिचुएशन में अगर आप smallcase में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो कौन सा smallcase हमारे लिए सही होगा, क्योंकि हम तो बड़े-बड़े ऐसे रिटेल इन्वेस्टर नहीं है, जो हम एक नॉर्मल रिटेल इन्वेस्टर है। तो यहाँ पे हमारे पास इतना पैसा भी होना चाहिए जो smallcase में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो पर्टिकुलरली मैं आज के वीडियो में जैसे आपको मैंने कहा था कि smallcase ये जो मार्केट सिचुएशन में momentum investment अच्छा है, क्योंकि momentum investment ऐसा स्ट्रेटेजी है जहां पे जो स्टॉक कुछ दिनों के लिए या फिर कुछ महीनों के लिए अच्छा परफॉर्म करेगा, जो भी इन लोगों का एनालिटिक बोलता है उसी हिसाब से उसी स्टॉक में ये लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं, ताकि BULL RUN सिचुएशन में मार्केट जब तेजी से आगे जा रहा हो तो आप उसमें से अच्छा फायदा कमा सकते हो। देखिए फ्रेंड, ये मेरा अपना खुद का बात नहीं है, यहाँ पे जितने सारे आप smallcase देखोगे जो momentum investment strategy में फॉलो करते हैं तो उनका ओवरव्यू में आप देखोगे यही लिखा गया कि मार्केट BULL RUN में ये ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करता है, क्योंकि ये स्ट्रेटेजी ऐसे ही है। इसका मतलब ये नहीं कि मार्केट जब बियर रन होगा वो परफॉर्म नहीं करेगा, जी हाँ करेगा, लेकिन ये जैसा नहीं होगा। मार्केट जब तेज़ी से भागेगा तो इसमें आपको ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा और जब मार्केट तेज़ी से गिरेगा तो आपको हो सकता है लॉस भी देखने को मिलेगा। बट momentum investment आप भी लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी के लिए भी फॉलो कर सकते हैं। बट मेरा जो खुद का ओपिनियन है, जो मैंने एक्सपीरियंस गेन किया है लास्ट दो साल इन्वेस्टमेंट करने के बाद, मार्केट जब BULL RUN में होता है तो मैं जो पर्टिकुलरली जो momentum investment और smallcase में, उसमें मैं पैसा ज़्यादा बेट करता हूँ। तो चलिए जानते हैं कि कौन सा smallcase हमारे लिए यहाँ पे अच्छा होगा और मैं कौन सा smallcase आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो राइट momentum smallcase को मैंने पहले ही ओपन करके रखा है। इसके लिए मैं डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूँ, दो बार रिव्यू भी कर चुका हूँ, तो आप उस वीडियो का लिंक ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप जाकर देख सकते हैं। फिलहाल आज के सिचुएशन में अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप थोड़ा जान लीजिए, ये मंथली रिबैलेंस होता है। जब मान लीजिए आज के डेट में आप इन्वेस्टमेंट किया तो आपका जो मंथली रिबैलेंस होता है, मानी एवरी मंथ फर्स्ट मंडे में ये रिबैलेंस होता है। और तो इसमें जो पोर्टफोलियो इसका है, इसमें 21 स्टॉक्स जैसा इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, 20-21 स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करता है। जो लास्ट रिबैलेंस हुआ था नवंबर 1 2022 में ऑलरेडी आ गया, यानी आज के डेट में जो वीडियो मैं कर रहा हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो मुझे रिबैलेंस अपडेट आ चुका है, मैं यहाँ पे रिबैलेंस करने वाला हूँ। फिलहाल मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें क्या सेक्ट, कौन से सेक्टर में या फिर कौन सा मार्केट कैप में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करके रखा है। तो पर्टिकुलरली ये जो राइट momentum smallcase है, ये आपने लार्ज कैप में 73% जैसा इन्वेस्टमेंट करके रखा है, मिड कैप में 17% एंड स्मॉल कैप में 8.91% जैसा इन्वेस्टमेंट करके रखा है। अगर इसका रिटर्न हम देखेंगे तो फ्रेंड्स लास्ट एक वन मंथ का रिटर्न आप देखोगे, थोड़ा सा स्लो हो रहा है, पता नहीं क्यों। हाँ यस, तो आप लास्ट वन मंथ का अगर आप देखोगे, अगर आप लार्ज कैप इंडेक्सेस के साथ इसका कंपेयर करोगे तो ये इंडेक्सेस को बीट नहीं कर पाया। बट लास्ट वन ईयर का आप देखोगे तो इंडेक्सेस को कितना अच्छे से बीट किया है और यहाँ पे रिटर्न आप देख सकते हो। अगर आप हंड्रेड रुपीज़ एक साल पहले इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आज के रेट में इक्विटी लार्ज कैप से आपको, यानी जो इंडेक्सेस में अगर आप इन्वेस्ट करते तो आपको एक सौ एक रुपये मिलता। बट यहाँ पे अगर आप राइट momentum investment करते तो हंड्रेड ट्वेल्व रुपीज़ जैसे आपको मिल जाता है। इंडेक्स को ये अच्छे से बीट किया है। और इसका अगर आप प्राइस के बाद बात करेंगे तो ये ऑलमोस्ट सिक्स मंथ में आपको दो हज़ार जैसा लगता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर उस, अ, डिटेल्स में अगर आप जाना चाहते हैं तो इसका फैक्ट शीट आप ओपन कर सकते हैं, फिर फैक्ट शीट आप डिटेल्स पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे टू ईयर सी एच आर दिया है fifty one point one one percent. ये जो नवंबर 25 2020 को ये लॉन्च हुआ था, उसके बाद ये इतना अच्छे से परफॉर्म किया हुआ है। और इसका जो वोलेटिलिटी है, क्योंकि जितने सारे आप momentum पोर्टफोलियो देखोगे ना, ये सब हाई वोलेटाइल है। तो आप इन्वेस्टमेंट से पहले आप खुद का रिसर्च कीजिए, खुद थोड़ा जानिए कि ये क्या इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी फॉलो करता है, क्योंकि यहाँ पे अगर आपके पास नॉलेज नहीं होगा, stock market में थोड़ा बहुत अगर नॉलेज भी नहीं होगा तो यहाँ पे मत आइए, आपके लिए mutual fund सही है। बट पर्टिकुलरली आज के इस वीडियो में मैं जैसे आपको बोल रहा हूँ कि momentum investment में इन्वेस्टमेंट करना ये सिचुएशन में सही है, तो इसीलिए मैं आपको, मैं सोच रहा हूँ कि आपके पास stock market में थोड़ा बहुत आइडिया होगा।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर चलते हैं नेक्स्ट जो smallcase के बारे में बात करते हैं, that is M I M T all cap. ये आगे, ये जो स्मॉल smallcase है ये वीकेंड इन्वेस्टमेंट का है। तो वीकेंड इन्वेस्टमेंट जो आपका पोर्टफोलियो मैनेजिंग सर्विस है, अगर इसके बारे में हम पढ़ें तो ये यहाँ पे आलोक जैन जी है, ये इनका पोर्टफोलियो मैनेजर, इनके पास बहुत सारा एक्सपीरियंस है, 25 प्लस जैसा एक्सपीरियंस है। और जो राइट momentum का जो पूनम जी है उनका एक्सपीरियंस ऑलमोस्ट टेन इलेवन ईयर जैसा एक्सपीरियंस है, इनका ज़्यादा एक्सपीरियंस है। और इनका जो smallcase है आप देखोगे यहाँ पे 6-7 smallcase को ये मेंटेन करते हैं, ऑलमोस्ट 3-4 पोर्टफोलियो momentum में ही बेट करते हैं। पर्टिकुलरली ये मुझे इसलिए अच्छा लगा क्योंकि आप अगर इस momentum smallcase को आप देखोगे तो इसका रिटर्न आप देखोगे लास्ट 1 मंथ का देखोगे ये अच्छे से बीट किया है आपका इंडेक्सेस को। ये भी इक्विटी मल्टी कैप इंडेक्स को फॉलो करता है। तो इसके बाद अगर आप 6 मंथ का रिटर्न भी आप देखोगे, ये थोड़ा सा यहाँ पे कम बीट नहीं कर पाया। लास्ट 1 ईयर का अगर आप देखोगे यहाँ पे भी बीट करके रखा है। और लास्ट मैक्सिमम में अगर आप क्लिक करते हैं, यानी जब से ये मार्केट में लॉन्च हुआ है तब से लेकर आज तक आप राइट momentum से काफ़ी ज़्यादा रिटर्न कमा के ये दिया हुआ है। तो यहाँ पे 4 ईयर सी एवरेज दिखाया गया कि thirty four point four five percent जैसा सी है। और इसका अगर आप डिटेल्स में अगर देखोगे तो यहाँ पे इसका जो प्लान है आप देखोगे इसे थोड़ा कॉस्टली है, क्योंकि ये 1 ईयर में आपको फोर्टीन फिफ्टीन थाउजेंड जैसा आपको लगेगा इन्वेस्टमेंट जो सब्सक्रिप्शन फी। तो इसलिए यहाँ पे अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपके पास एटलीस्ट 5-6 लाख, क्योंकि यहाँ पे लिखा गया है ऑप्टिमल जो साइज है 5 लाख टू 30 लाख। तो अगर आप मिनिमम 5-6 लाख से अगर कम इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपका सब्सक्रिप्शन फीस तो ज़्यादा चला जाएगा, तो आपको प्रॉफिट मिलेगा भी, तो वो भी आपको सब्सक्रिप्शन फीस डिडक्ट हो जाने के बाद आपके पास ज़्यादा कुछ प्रॉफिट बचने वाला नहीं है। तो इसलिए आप सोचिए कि इसमें जो अगर आप इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं तो आपके पास 5-6 लाख होना मिनिमम चाहिए ही चाहिए। बट इसका मतलब ये नहीं कि आपको एट ए टाइम 5-6 लाख रुपए चाहिए। यहाँ पे 91,000 से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं। इसका जो मिनिमम पैकेट साइज है 91,143, हो सकता है ये 1-2 हज़ार ऊपर नीचे हो सकता है मार्केट के सिचुएशन के हिसाब से। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे ये इसका अगर ओवरव्यू में आप थोड़ा देखोगे तो यहाँ पे देखो ये वीकली रिबैलेंस होता है। ये सबसे अच्छा चीज़ मुझे लगता है, क्योंकि momentum क्या होता है ना, ये इसी स्टॉक में उसी स्टॉक में बेट करता है जो कुछ दिनों के लिए या फिर कुछ वीक के लिए, कुछ महीनों के लिए तेज़ी से आगे जाने वाले। हो सकता है हम आज इन्वेस्टमेंट कर दे और लास्ट दो वीक, नेक्स्ट दो वीक के बाद वो गिर जाए, तो ये वीकली रिबैलेंस जब हो जाएगा तो ये लोग प्रॉफिट कमाएंगे ही कमाएंगे, प्रॉफिट बुक करेंगे, तो आपको रिबैलेंस अपडेट मिल जाएगा, फिर आप प्रॉफिट बुक कर सकते हो। तो मुझे लगता है कि ये जो वीकली रिबैलेंस सिस्टम है बहुत ही अच्छा है। बट यहाँ पे ध्यान रहे फ्रेंड्स, यहाँ पे 1-2 लाख रुपये लेके आप इन्वेस्टमेंट मत कीजिए। एटलीस्ट आपके पास अगर 5-6 लाख रुपये है तो यहाँ पे ये सिचुएशन में बेट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स नेक्स्ट चलते हैं कौन सा smallcase के बारे में हम बोल रहे हैं। तो नेक्स्ट जो मेरा फेवरेट है कैपिटल माइंड momentum. ये भी फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा smallcase है। अगर आप इसका प्राइस के बारे में जानते हैं कि कितना रुपये सब्सक्रिप्शन फीस लगता है।
तो यहाँ पे आप देखोगे अगर आप थ्री मंथ में सब्सक्रिप्शन एक बार रिन्यू करते हैं तो आपको साढ़े चार हज़ार रुपये यानी four thousand four hundred eighty rupees जैसे आपको लगेगा। अगर आप ईयरली सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको थोड़ा सा कम है, थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड जैसा आपको लगेगा। और इसका जो मिनिमम पैकेट साइज है forty seven thousand two hundred ninety eight यानी almost forty eight thousand, forty six thousand इसी के अंदर ही रहेगा। तो यहाँ पे कितने रुपये चाहिए आपको एक अच्छा रिटर्न कमाने के लिए, तो यहाँ पे दिया गया है कि maximum investable amount is twenty lakh, क्योंकि इससे ज़्यादा आप इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाएंगे। बट मिनिमम ऐसा कुछ नहीं है। बट मैं बोलूँगा अगर आप fourteen thousand, fifteen thousand subscription fee दे रहे हैं तो आप ऐसे कैलकुलेशन कीजिए कि जो आपका खर्चा है, जो एक्सपेंसेस है, वो टू टू थ्री परसेंट से ज़्यादा ना हो। तो इसी के हिसाब से अगर देखा जाए तो फाइव सिक्स लाख इसके लिए सही है। तो ये smallcase में इन्वेस्टमेंट करने के लिए अब मान के चलिए फोर फाइव लाख मिनिमम आपको यहाँ पे चाहिए। एक, एक दो महीने के अंदर अगर आप होराइजन में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप इतना पैसा आपको चाहिए ही चाहिए। सो फ्रेंड्स, यहाँ का रिटर्न अगर आप देखेंगे, लास्ट एक मंथ का रिटर्न आप देखेंगे तो ये इन्वेस्ट जो आपका इक्विटी लार्ज कैप जो इंडेक्स है इसको ही फॉलो करता है, बट यहाँ पे बीट नहीं कर पाया। बट एक लास्ट एक साल का अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी बीट नहीं कर पाया। बट अगर आप लास्ट थ्री ईयर का देखोगे तो आप यहाँ पे देखोगे कैसे अच्छा से बीट किया हुआ है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे एक परसेंट दो परसेंट ऊपर नीचे होता रहता है, बीट नहीं करा हो, लेकिन मार्केट बुल जब होता है ना तो momentum इन्वेस्टिंग में मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है इससे अच्छा कोई भी पोर्टफोलियो आपको कमा के नहीं दे सकता। चाहे आप जितना अच्छा भी smallcase ढूंढ ले, कोई भी म्यूचुअल फंड ढूंढ ले, आप momentum इन्वेस्टिंग से ज़्यादा प्रॉफिट नहीं कमा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर तो रिटर्न के बात कर दिया और उसके बाद जिसका रीबैलेंस है यहाँ पे क्या होता है देखते हैं। सो फ्रेंड्स, ये भी जो smallcase है ये वीकली रीबैलेंस होता है। लास्ट अक्टूबर ट्वेंटी एट दो हज़ार बाईस को हुआ था। नेक्स्ट जो रीबैलेंस आ रहा है नवंबर फोर दो हज़ार बाईस को आ रहा है। तो यहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। और यहाँ पे जो अगर मार्केट कैप वाइज डिस्ट्रीब्यूशन आप देखोगे, लार्ज कैप में 56%, मिड कैप में 31% एंड स्मॉल कैप में आपका 11% दिया है। तो यहाँ पे थोड़ा मिला जुला के स्मॉल कैप में थोड़ा ज़्यादा है, कम है, और मिड कैप में थोड़ा सा है, और लार्ज कैप में भी थोड़ा सा ज़्यादा रखा है। तो यहाँ पे रिस्क भी थोड़ा सा इन उन दोनों smallcase से थोड़ा सा बेहतर है मुझे लगता है। तो यहाँ पे अगर आप फिनेंशियल रेशियोज आप देखोगे तो यहाँ पे आप पी रेशियो, पीबी रेशियो, अगर आप टेक्निकल चीज़ आपको पता है कि क्या है तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि कौन सा, कौन से स्टॉक में पीबी रेशियो कितना होने से ये इन्वेस्टमेंट करता है। अगर यहाँ पे कॉस्ट एडजस्टमेंट रिटर्न अगर देखोगे यहाँ पे, तो यहाँ पे कॉस्ट एडजस्टमेंट परफॉर्मेंस है। तो लास्ट, थोड़ा सा लोड होने दीजिए, यस, तो लास्ट आप देखोगे जो मैक्सिमम मैंने लास्ट वन ईयर का हम क्लिक करते हैं या फिर थ्री ईयर का, वन ईयर का ही देखते हैं तो क्या होता है देखते हैं। ये लास्ट एक साल से जब भी मार्केट में आप एंट्री लिए होंगे और उस समय अगर आप मार्केट में एक लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करते हैं तो अभी आपको माइनस में देखने को मिलता। बट अगर आप मैक्सिमम में थ्री ईयर्स में क्लिक करके देखते हैं तो यहाँ पे कितना रिटर्न दिया है, क्योंकि किसी किसी smallcase ऐसा होता है फ्रेंड्स, जो समय मार्केट आगे जा रहा हो उसी समय अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है तो अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए कर दिया हो, मार्केट नीचे गया है तो आपको प्रॉफिट देखने को नहीं मिलेगा। बट यहाँ पे अगर आप देखोगे लास्ट थ्री ईयर का अगर आप रिटर्न देखोगे तो यहाँ पे आपका एक्सपेंसेस जाने के बाद एक लाख रुपए से आपको 17% जैसा रिटर्न देखने को मिला है। तो आप यहाँ पे सोचिए, जब भी इन्वेस्टमेंट करते हैं कोई भी momentum smallcase पोर्टफोलियो में, तो आप ध्यान रखिए जो इनका एक्सपेंसेस है उसका टू थ्री परसेंट ज़्यादा, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो मैं तो बोल रहा हूँ मैक्सिमम टू या टू पॉइंट फाइव परसेंट होना चाहिए। तो फिलहाल फ्रेंड्स ये तीनों smallcase के बारे में आपको बोल दिया, तो इसके लिए डेडिकेटेड वीडियो भी मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। तो आप ये तीनों smallcase में इसी सिचुएशन में, जो मार्केट bull run सिचुएशन में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर आपके पास ऑलरेडी ये सब्सक्राइब, सब्सक्राइब्ड है और आप इन्वेस्टमेंट लास्ट छः सात महीने या एक दो महीने से कर ही रहे हो, तो आप बेफिक्र होकर यहाँ पे ज़्यादा पैसा भी लगा सकते हैं और अपना प्रॉफिट बुक भी कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स आई होप कि आपको इस वीडियो से इन्फॉर्मेशन मिल गया होगा कि momentum smallcase कैसे काम करता है, कैसे ये स्ट्रेटेजी काम करता है एंड कैसे यहाँ पे हम bull run में पैसा कमा सकते हैं। सो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो please subscribe my channel and like करना मत भूलिएगा and also bell icon press करना मत भूलिएगा, क्योंकि जब भी मैं ऐसा ही कुछ न्यू इन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग वीडियो बना के लाता हूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँचता रहेगा। सो फिलहाल मैं यहाँ पे और एक चीज़ बात बोलना चाहता हूँ फ्रेंड्स, आप किसी भी smallcase में इन्वेस्टमेंट करो, चाहे वो momentum हो, चाहे वो आप कोई भी लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी आप फॉलो करो, तो मोम-, जब भी आप smallcase में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो यहाँ पे ध्यान रखिए कि ये रिस्की भी है, mutual fund जैसा नहीं है कि बहुत सारा डाइवर्सिफाइड है। तो यहाँ पे आप अपना रिसर्च भी खुद कीजिए तो आपको अच्छा फायदेमंद होगा। सो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.